श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करे, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि हम सभी को पता है, 22 जनवरी 2024 दिन सोमवार को अयोध्या में श्री राम जी की प्राण प्रतिष्ठा का पावन दिन आ ही गया है। उस दिन हमारे रामलला अपने भवन में, अपने मंदिर में विराजमान होंगे। आज इस वीडियो को बनाते हुए बहुत ही ज़्यादा प्रसन्नता हो रही है, बहुत ही खुशी का दिन है ये हम सब के लिए। बहुत सुंदर प्यारा सा जो है वो एक उपाय लेकर आई हूँ जो आपकी हर मनोकामना पूरी करेगा। हर मनोकामना पूरी करने के साथ साथ आप आपके जीवन के जितने भी कष्ट हैं वो सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। बहुत सुंदर उपाय है, बहुत सरल, सटीक, अचूक महा उपाय है। इस दिन बहुत ही पावन दिन 22 जनवरी को आपको इस उपाय को अवश्य करना है। कल के दिन यानी 22 जनवरी को सबसे ज़्यादा प्रसन्न होने वाले हैं तो वो हैं हमारे संकट मोचन भगवान, क्योंकि उनके श्री राम जी, राम लला जो है वो मंदिर में पूरे प्राण प्रतिष्ठा से विराजमान होने जा रहे हैं। तो सबसे ज़्यादा प्रसन्न जो होंगे ना वो हमारे हनुमान जी होंगे। हनुमान जी का ही बहुत प्यारा सा उपाय है दोस्तों, बहुत अच्छे से अगर आप करेंगे, क्योंकि हनुमान जी ना प्रसन्न रहेंगे कल के दिन, बहुत ज़्यादा प्रसन्न रहेंगे। और अगर हनुमान जी प्रसन्न रहेंगे और अगर आपने ये उपाय कर लिया तो समझो आपकी दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की भी हो गई और आपके सारे कष्ट जी जो हैं वो पूरे मिट जाएंगे, कट जाएंगे। देखिए, आपको इस तरह से जो है वो चौमुखी दिया बनाना है। चौमुखी दिया बनाने के लिए एक विधि यहाँ आपको बता रही हूँ, ध्यान से सुनिएगा। चौमुखी दिया आपको बनाना है, पर जो बाती होती है वो आपको रक्षा सूत्र की जो बातियाँ होती हैं वो बनानी है। सिंपल जो रुई वाली बाती होती है ना, उसका दिया हमें नहीं बनाना है, ठीक है। हमको रक्षा सूत्र लेना है, बराबर भाग में उसे तोड़ लेना है, चार बातियाँ बनानी है और उन चार बातियों को दीपक में इस तरह से लगा देना है, जिस तरह से यहाँ पर दिखाया जा रहा है। ये उपाय आपको शाम को करना है। आप दिए की तैयारी, मतलब दिया बनाने की तैयारी जो है वो आप दिन में कर सकते हैं, शाम को कर सकते हैं, लेकिन आपको ये उपाय जो करना है शाम को सात बजे के बाद करना है। चौमुखी दिया बना लिया आपने रक्षा सूत्र की लाल बाती वाला। अब आपको चाहिए दो लौंग चाहिए है, फूल वाली लौंग चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, ठीक है। फूल होना चाहिए उस लौंग में।
अब आप कहाँ जाएंगे शाम को? अगर आपके घर के आसपास हनुमान मंदिर है तो बहुत अच्छी बात है, ये उपाय आपको घर के बाहर जाकर ही करना है। थोड़ी सी मेहनत कर लीजिएगा, बहुत सुंदर बहुत प्यारा उपाय है, संकट मोचन आपसे बहुत ज़्यादा प्रसन्न हो जाएंगे। ठीक है, अगर आपके घर के आसपास हनुमान मंदिर है तो पहले आप हनुमान मंदिर जाइए, अच्छे से उनके दर्शन कीजिए, पूजा अर्चना कीजिए, जिस तरह से आप करते हैं वैसे पूजा अर्चना कीजिए। उसके बाद अगर उसी हनुमान मंदिर के पास अगर वट वृक्ष है तो उसी वट वृक्ष के नीचे आपको ये लाल बाती का चौमुखा दिया जलाना है। दिए को प्रज्वलित करने से पहले जो दो लौंग आप ले गए हैं उस लौंग को आपको दिए पे डालना है और उसके बाद जो है वो दिया जो है वो वट वृक्ष के नीचे जो है वो प्रज्वलित करना है। अच्छा, यहाँ पर एक बात और बता दूं, आपको ये दिया जो है वो सरसों तेल का दिया तैयार करना है, क्योंकि देखिए ठंड का समय है, अगर घी का दिया हम जलाते हैं तो वो हो सकता है थोड़ी देर बाद बुझ जाए, है ना। तो हमको कम से कम आधे एक घंटे ये दिया जो है वो वट वृक्ष के नीचे जलता रहे, प्रज्वलित होता रहे। इसलिए यहाँ पर मैं विशेष तौर से आपसे कहूँगी कि आपको सरसों के तेल का चौमुखी दिया जलाना है वट वृक्ष के नीचे। कल के दिन तो वैसे ही हनुमान जी बहुत खुश होने वाले हैं, बहुत प्रसन्न होने वाले हैं और ये हमारे ऐसे भगवान हैं जो आज भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में धरती पर दोस्तों विराजमान हैं। तो आपको संकट मोचन को कल और भी ज़्यादा प्रसन्न करना है। वट वृक्ष के नीचे ये सरसों के तेल का लाल बाती वाला चौमुखा दिया अवश्य जलाएं। कल का दिन बहुत ही ज़्यादा शुभ है। 500 वर्षों के बहुत ही इंतज़ार के बाद जो है वो ये दिन आया है। तो ये विशेष प्रकार का उपाय आप अवश्य करें भगवान हनुमान जी को प्रसन्न करने के लिए। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर दीजिएगा। एक छोटी सी विनती है, आप लोग लाइक नहीं करते हैं तो आप लोग लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही बहुत अच्छे अच्छे वीडियो आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ, तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें। बहुत जल्द मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। धन्यवाद दोस्तों, और कल के पावन पर्व महोत्सव की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। धन्यवाद दोस्तों।